बिजली कर्मचारियों के PF घोटाले मामले को लेकर कांग्रेस की महासचिव ने योगी सरकार पर हमला बोला है। घोटाले को लेकर प्रियंका गांधी ने कई ट्वीट किए हैं, जहां पर कहा है कि उत्तर प्रदेश में बिजली विभाग के कर्मचारियों की जिंदगी भर की कमाई बीजेपी सरकार ने DHFL में निवेश करके फंसा दी गई है। तो चुनाव के दौरान मुझे तमाम सरकारी कर्मचारियों ने मिलकर नई पेंशन स्कीम को लेकर अपनी चिंता जताई थी। आज उनके शक जायज साबित हो रहे हैं। इसके साथ ही और सवाल उठाए गए, जहां पर पैसा कर्मचारियों का और संदिग्ध जगह निवेश का फैसला सरकार का, गुनहगार कौन? जिस व्यक्ति ने ईमानदारी से अपनी जिंदगी भर की कमाई आपके हाथों में भरोसे से डाली, उसके लिए आपका क्या जवाब है? और कितने विभागों के कर्मचारियों की गाड़ी कमाई ऐसी संदिग्ध कंपनियों में लगाई गई है? तो एकाएक करके सवाल किए गए हैं, जहां पर छोटी मछलियों को पकड़कर ध्यान भटकाने से नहीं, असली गुनहगारों को सामने लाना होगा। तो ये सवाल किए गए हैं प्रियंका गांधी के जरिए।